हाई वीवर्स एक बार पीसे स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चेनल जाइका इंडिया कापर आज हम बनाने वाले हैं सुर्ती एक घोटाला यह बहुत ही लजीज बनता है और इसकी रेशिपी बहुत ही आसान है तो चलिए शुरू करते हैं कि सबसे पहले हम हाफ फ्राइ बनाएंगे इसके लिए पेन में दो टेबल स्पून तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे तेल गरम होने के बाद हम इसमें एट करेंगे एक अंडा और इस पर एट करेंगे एक चुटकी नमक इसी के साथ एट करेंगे एक चुटकी काली मिर्स पा करके इसे 10-12 सेकेंड के लिए अच्छे से प्राई कर लेंगे और चम्मच की मदश से इस पर थोड़ा-थोड़ा तेल एड करते रहेंगे कि यह दस्य बारा सेंद टक प्राइए करने के बाद हम ने हाफ नग को एक प्लेट में निकाल लिया है एक गोड़ा मनाने के लिए के लिए एक टेबल स्पून बारिक कटीवी प्याज और एक टेबल स्पून बारिक कटे हुए टमाटर और एक टेबल स्पून बारिक कटा हुआ हरा धनिया हाफ टीस्पून अधरखो लहसुन का पेस्ट एक चोथाई टीस्पून गरम मसाला एक चोथाई टीस्पून काली मेश पाउडर एक चोथाई टीस्पून नमक हाफ टीस्पून धनिय जीरे का पाउडर एक चोथाई टीस्पून हल्दी पाउडर और हाफ टीस्पून लान जिस पेन में हमने हाफ फ्राइ बनाई थी उसी पेन में बच्चे हुए तेल को गरम कर लेंगे और इसमें एट करेंगे प्याज और टमाटर इसी के साथ हमारे सारे इंग्रीडियंट्स भी एट कर देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाइ फ्लेम पर इन मसालों को अच्छे से फ्राइ होने देंगे यह देखिए हमें इन्हें मेसर की मदद से अच्छे से मेस करते रहना है अब हम इसमें एट करेंगे दो टेबर स्पुन पानी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी के साथ मसालों को मीडियं फ्लेम पर कुछ देर तक पकाएंगे अब हम इसमें एट करेंगे एक बोईल किया हुआ अंडा जिसे हमने कद्दुकस कर लिया है अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तेज पर हम इसमें थोड़ा सा पानी एट करेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे पांच मिनीट तक पकाएंगे एक घोटला दो अंडो से बनता है हमने जिस अंडे की हाफ प्राई बनाई थी वो थोड़ा कच्चा रहता है और यह हमने बोईल किये हुए अंडे से बनाया है अब गेज की फ्लेम को ओफ कर देंगे और इसे हमारी हाफ प्राई पर एट करेंगे हम इसे अच्छी तरह से हाफ प्राई पर एट कर देना है इस तरह से हम हाफ प्राई को क्रस करते हुए इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसी के साथ हमारा बनाया हुआ सूर्ती एक घोटाला सूर्व करने के लिए बिल्कुल तयार है हमने इसे सूर्व करते वक्त इस पर थोड़ा सा चीज एट किया है चीज यहाँ पर बिल्कुल ओप्सनल है तो लीजिए खाने के लिए तयार है सूर्ती एक घोटाला अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और सूरत की यह अनोखी डीस आपको कैसी लगी हमें कोमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें